जय हिंद। इस वीडियो में बात करेंगे टेक्सटाइल सेक्टर की एक छोटी सी कंपनी जिसका नाम है globe textile, इसके बारे में। लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान इस स्टॉक में पाँच परसेंट के आसपास तेज़ी देखने को मिली है। तो हम लोग जानेंगे कि इसके पीछे की यह तेज़ी अस्थायी बनी रह सकती है या नहीं, क्योंकि बहुत से लोगों का सवाल था इस स्टॉक के ऊपर वीडियो बनाने को लेकर, क्योंकि उनको काफ़ी नुकसान हो रहा है इस स्टॉक में। ऐसे में यदि इसमें तेज़ी देखने को मिल रहा है तो उस तरह के जो निवेशक हैं जो इसमें इन्वेस्टमेंट किए हैं उनके लिए खुशी देने वाली बात है। तो बेसिकली इसी के ऊपर इस वीडियो में बात होगी। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, globe textile जैसे कि नाम से यह स्पष्ट है कि यह टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है, ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरिंग करती है टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स का। ट्रेडिंग कहने का मतलब कि जो भी ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है उसको उसकी खरीद फरोख्त करती है। जैसे देखेंगे तो कंपनी जीन्स बनाती है, प्रिंटेड फैब्रिक और यार्न बनाने का यानी कि ऊन वगैरह बनाने का कंपनी काम करती है। बेसिकली ये टेक्सटाइल सेक्टर का ही प्रोडक्ट है और इसी की कंपनी बड़े स्तर पर जब खरीद बेच करती है तो उसको ट्रेडिंग कहते हैं। अब देखिए, एक अच्छी बात यह है कि हालांकि ये अच्छी बात नहीं है, कोरोना आया था दो हज़ार बीस में, हम लोग जानते हैं कि जब कोरोना आया था तब यह कंपनी पीपीई सूट और मास्क बनाने का काम करने लगी थी। अब पीपीई सूट और फेस मास्क का उस समय काफ़ी डिमांड था। आप ग्राफ में देख सकते हैं जब कंपनी के इस प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ा तो दो हज़ार उन्नीस के बाद कंपनी का रेवेन्यू बढ़ना शुरू हुआ और यह दो हज़ार बाईस के शुरू तक बढ़ते ही रहा। लेकिन अब जब कोरोना ख़त्म हो गया तो उसके बाद कंपनी का इस प्रोडक्ट का यानी पीपीई सूट और फेस मास्क का डिमांड अब थोड़ा कम हो गया है। कम हो गया है तो कंपनी अब पूर्ण रूप से सिर्फ अपना जो टेक्सटाइल सेक्टर के प्रोडक्ट है जो ये कंपनी अभी वर्तमान में बनाती है उसी पर फोकस कर रही है। तो चूंकि अब टेक्सटाइल सेक्टर का ठंडा का दिन आने वाला है तो इसके प्रोडक्ट का डिमांड अब बढ़ेगा, लेकिन ओवरऑल इस प्रोडक्ट की वजह से, पीपीई सूट की वजह से जो कंपनी का डिमांड बढ़ा था, उससे जो रेवेन्यू बढ़ा था वो अब थोड़ा सा कम हो गया है। अब थोड़ी सी बेसिक बात हम लोग यहाँ पर जान लेते हैं। देखिए, इसका मार्केट कैप है तकरीबन बिरासी करोड़ रुपए के आसपास, यानी कि एक स्मॉल कैप सेगमेंट की एक कंपनी है। और उस लिहाज से इसका शेयर प्राइस देखेंगे तो छः रुपये के आसपास है लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी फ्राइडे के दिन की मैं बात कर रहा हूँ। अब एक बात समझेंगे, जनवरी दो हज़ार बाईस के बाद से इस स्टॉक में कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड देखने को मिला है, यानी कि इसका प्राइस जनवरी के बाद से लगातार नीचे गया है। पिछले छः माह में ही देखेंगे तो लगभग तीस परसेंट स्टॉक टूट चुका है। हाल फिलहाल के दिनों में भी इस स्टॉक में कोई तेज़ी देखने को नहीं मिली है, लेकिन कल के दिन इसमें इस स्टॉक में तकरीबन पाँच परसेंट के आसपास का उछाल देखने को मिला है। अब ये उछाल क्यों देखने को मिला है और क्या ये उछाल अस्थायी रूप से बना रह सकता है या नहीं, ये एक बड़ा सवाल है। पहले ये जान लेते हैं कि इसमें तेज़ी आई क्यों है। बहुत से लोग कह सकते हैं कि कल बाजार अप था, फ्राइडे के दिन बाजार काफ़ी ऊंचा ऊंचाई बुलंदियों पर गया था तो इस वजह से स्टॉक में तेज़ी आई थी, जबकि ये हकीकत नहीं है, क्योंकि यहाँ छः माह से जब स्टॉक टूट रहा था तो ऐसा थोड़े कि छः माह में बाजार में तेज़ी नहीं आई होगी, इस दौरान भी बाजार में तेज़ी आई थी, लेकिन तब भी स्टॉक ऊपर नहीं चढ़ा। अब देखिए, बात यह है कि कंपनी के सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट आने वाला है, यानी कि क्वार्टर टू का रिजल्ट आने वाला है और सबको पता है कि इस बार अच्छे रिजल्ट आने की संभावना है, क्योंकि कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो मार्जिन है उसमें बढ़ोतरी देखी गई है, तकरीबन साढ़े तीन परसेंट से बढ़कर साढ़े चार परसेंट के आसपास हो गया है।
और ठंडा का समय आने वाला है, तो जिसमें मैंने शुरू में बताया ठंडे के समय में जीन्स और जो कंपनी का उन उनका बिजनेस है वो थोड़ा इसकी डिमांड रहती है। तो ओवरऑल देखें तो इस लिहाज से कह सकते हैं क्वार्टर टू के रिजल्ट अच्छे आने की उम्मीद है। और अगर ओवरऑल कंपनी के फंडामेंटल की बात करें तो जिस लिहाज की यह कंपनी है यानी कि penny stock, उसके हिसाब से कंपनी का फंडामेंटल बहुत बढ़िया है। इसका बुक वैल्यू देखेंगे तो तकरीबन साढ़े नौ रुपये के आसपास है, जो सामान्यतः किसी penny stock का इतना हैवी नहीं होता है। और अभी इस कंपनी का शेयर प्राइस अपने बुक वैल्यू से नीचे, मतलब कह सकते हैं कि एक सस्ता प्राइस पर मिल रहा है। तो इसमें अभी खरीदारी करना चाहिए नहीं, इसके बारे में आगे बात करेंगे। यहाँ देखिए कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों दस परसेंट से अधिक है, जो कि सामान्यतः penny stock में तो ज़्यादातर कंपनियों के निगेटिव में ही होते हैं, लेकिन इसमें पॉजिटिव में है और वो भी डबल डिजिट में, काफ़ी शानदार बात है। कंपनी लॉस मेकिंग नहीं है, कंपनी अभी प्रॉफिट में है। कंपेरेटिवली अगर देखें तो प्रॉफिट पिछले क्वार्टर से क्वार्टर वन में कम जरूर हुआ था, लेकिन ओवरऑल अभी कंपनी प्रॉफिट में है। हाँ, ये बात सही है, कंपनी का कर्जा कम नहीं हो रहा है, कर्जा धीरे धीरे बढ़ ही रहा है, इस पर कंपनी को ध्यान देना चाहिए। अभी इस स्टॉक का अगर पी ई देखेंगे तो बारह के आसपास है, यानी कि एक ठीक ठाक है बाई करने के लिए। लेकिन क्या अभी आपको इस स्टॉक में बाई करना चाहिए? देखिए, मेरा कोई बाई सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप मेरा राय जानना चाहेंगे तो मैं कहूँगा अभी इसमें फ्रेश एंट्री मत लीजिए, यानी कि नया शेयर बाई मत कीजिए। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि अभी प्राइस कम हो गया एवरेज कर लेते हैं, तो इसमें एवरेजिंग करने की भी कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि स्टॉक अभी डाउन ट्रेंड में है और डाउन ट्रेंड वाले स्टॉक में कभी भी एवरेजिंग नहीं की जाती है, नुकसान हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये जो अपडेट मैंने आपको बताई, जो बातें बताई समझ में आई होंगी। मन में कोई भी डाउट है, सवाल उस comment में जरूर पूछिए। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप एंजल के साथ अपना बेस्ट डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।